मेवाड़ रियासत के इतिहास की सीरीज के पार्ट 13 में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे ऐतिहासिक युद्ध के बारे में जिसके बारे में हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, बचपन से सुनते आ रहे हैं। एक ऐसा युद्ध जो कि मेवाड़ के शासक MAHARANA PRATAP और मुगल बादशाह अकबर के मध्य लड़ा गया था। MAHARANA PRATAP ने यहां पर एक छोटा सा राज्य और छोटी सी सेना होने के बावजूद अपने सम्मान और अपने स्वाभिमान और स्वतंत्रता की रक्षा के लिए मुगल सत्ता को चुनौती दी थी। वो युद्ध है HALDIGHATI का युद्ध। तो इस लेक्चर में हम हल्दी घाटी के युद्ध के बारे में काफी डीप से, काफी विस्तृत से चर्चा करने वाले हैं। मैं रमन भारद्वाज, BHARDWAJ CLASSES से, और आइए हम शुरू करते हैं। मेवाड़ रियासत के इस पार्ट में हम आगे बढ़े उससे पहले हम देख लेते हैं कि मेवाड़ रियासत के इतिहास के पिछले पार्ट में, पार्ट ट्वेल्थ में हमने कहां पर स्टॉप किया था। तो पिछले पार्ट में हमने देख लिया था कि मुगल बादशाह अकबर ने अपनी मुगल सेना को अजमेर से मानसिंह और आसफ खां के नेतृत्व में मेवाड़ पर आक्रमण करने के लिए रवाना कर दिया था। तो एक और तो राजसमंद के खमनोर गांव के खमनोर स्थान पर मोलेला गांव में मानसिंह के नेतृत्व में मुगल सेना डटी हुई और दूसरी ओर लॉन्चिंग स्थान पर MAHARANA PRATAP की सेना डटी हुई थी। अब देखिए यहां तक ये पिछले पार्ट में हमारा हो गया था। तो दोनों ही सेनाएं जब एक दूसरे का आमना सामना करने के लिए, एक दूसरे पर युद्ध आरोपित करने की तैयारी कर रही थी, तो इसी बीच में दोनों सेनाएं एक दूसरे की शक्ति का, एक दूसरे के बल आबल का अनुमान भी लगा रही थी और एक दूसरे की शक्ति का अंदाजा लगाते हुए 18 जून सन 1576 ईस्वी को एक ऐतिहासिक युद्ध का आरंभ हुआ, जिसको हम HALDIGHATI का युद्ध या बादशाह बाग का युद्ध या खमनोर का युद्ध या गोगुंदा का युद्ध भी कहते हैं। हालांकि इस युद्ध की दिनांक को लेकर भी कुछ अलग-अलग हमको समय देखने को मिलता है। जैसे राजस्थान बोर्ड की पुस्तक, पुस्तकों के आधार पर अगर हम देखें तो इस युद्ध का समय हमको देखने को मिलता है 18 जून सन 1576। लेकिन गोपीनाथ शर्मा की जो किताब है राजस्थान का इतिहास, वहां से हमको इस युद्ध की दिनांक 21 जून 1576 पता चलती है। अब देखिए ये जो युद्ध है, तो इस युद्ध के बारे में, उस युद्ध के माहौल के बारे में चर्चा करने से पहले एक बार मैं एग्जाम्स की दृष्टि से, प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से जो फैक्ट्स हैं उन फैक्ट्स की जानकारी एक बार आपको दे देता हूं और उसके बाद फिर हम युद्ध के मैदान में चलेंगे, यानी युद्ध का माहौल कैसा रहा होगा इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इस युद्ध के नाम को लेकर। तो ये जो इस युद्ध का नाम है हल्दी घाटी, ये नाम सबसे पहले कर्नल जेम्स टॉड के द्वारा, जिनको हम राजस्थान के इतिहास का जनक कहते हैं, तो कर्नल जेम्स टॉड के द्वारा इस युद्ध को हल्दी घाटी का युद्ध कहा था, कहा गया था और उसके बाद से ही यह युद्ध हल्दी घाटी के युद्ध के नाम से प्रसिद्ध हुआ। हल्दी घाटी का युद्ध हम इसको क्यों कहते हैं? क्योंकि देखिए यहां पर दो पहाड़ियां, एक है खमनोर की पहाड़ियां जो कि राजसमंद जिले में आती है और एक है गोगुंदा की पहाड़ियां जो कि उदयपुर जिले में आती है, और इन दोनों के ही मध्य एक तंग घाटी है जिसको हल्दी घाटी कहा जाता है। अब यहां पर ध्यान आप ये देना कि गोगुंदा तक का उधर का जो क्षेत्र है वो तो आता है उदयपुर जिले में, जबकि खमनोर की पहाड़ियां और हल्दी घाटी, ये क्षेत्र आता है राजसमंद जिले में। तो इस हल्दी घाटी के क्षेत्र में, इस तंग घाटी में यह युद्ध लड़ा गया था, इसी के कारण इसको हल्दी घाटी का युद्ध कहा जाता है। और ये युद्ध कर, ये जो नाम दिया गया था ये कर्नल जेम्स टोड के द्वारा दिया गया था, इसी के कारण ये हल्दी घाटी के नाम से प्रसिद्ध हुआ। हालांकि इस युद्ध को खमनोर का युद्ध और गोगुंदा का युद्ध भी कहा जाता है। गोगुंदा का युद्ध इसको जो जिस व्यक्ति ने कहा है उसका नाम है बदायूनी। बदायूनी हल्दी घाटी के युद्ध का आंखों देखा हाल लिखने वाले एक इतिहासकार थे और इन्होंने अपनी किताब मुंतखाब उल तवारीख में हल्दी घाटी के युद्ध का आंखों देखा हाल लिखा है। इसके अतिरिक्त इस युद्ध को खमनोर का युद्ध भी कहा है और खमनोर का युद्ध कहे जाने वाले व्यक्ति थे अबुल फजल। इसके अतिरिक्त आप ध्यान रखना, डॉक्टर श्रीवास्तव एक इतिहासकार हैं डॉक्टर श्रीवास्तव, जिनके द्वारा इस युद्ध को बादशाह बाग का युद्ध भी कहा गया। अब इस युद्ध से संबंधित कुछ और नामों पर हम चर्चा करते हैं, जैसे कर्नल जेम्स टोड ने हल्दी घाटी के युद्ध को मेवाड़ की अथवा राजस्थान की थर्मोपल्ली कहा है। तो आखिर ये थर्मोपल्ली क्या है और थर्मोपल्ली इसको क्यों कहा गया है? तो ध्यान देना, ये जो स्थान आपको दिख रहा है ये थर्मोपल्ली, इस स्थान का नाम है थर्मोपल्ली, जो कि वर्तमान में ग्रीस में आता है। और यहां पर 480 ईसा पूर्व में एक युद्ध लड़ा गया था और उस युद्ध को लड़े जाने के जो कारण थे वही कारण हल्दी घाटी के युद्ध को लड़े जाने के थे। यानी कि थर्मोपल्ली के युद्ध और हल्दी घाटी के युद्ध में जो ये युद्ध होने के कारण थे, उन कारणों की समानता के कारण ही कर्नल जेम्स टोड ने हल्दी घाटी के युद्ध को राजस्थान की थर्मोपल्ली कहा है। तो सबसे पहले मैं एक बार राजस्थान की थर्मोपल्ली, ये जो युद्ध है थर्मोपल्ली का युद्ध, इसके बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूं। तो देखिए, थर्मोपल्ली स्थान वर्तमान में आता है ग्रीस में और सन 480 ईसा पूर्व में यहां पर एक युद्ध लड़ा गया था। और ये जो थर्मोपल्ली स्थान है ये भी एक तंग घाटी के समान है, जैसे कि हल्दी घाटी है। थर्मोपल्ली का जो ये युद्ध लड़ा गया था ये फारस की और यूनान की सेना के मध्य लड़ा गया था। फारस की ओर से सेना का नेतृत्व कर रहे थे जेरेक्सिस या जेरेक्सिस, और यूनान की ओर से सेना का जो नेतृत्व कर रहे थे वो थे लियोनिडोस, और इस युद्ध के हीरो लियोनिडोस ही थे। कहानी क्या है कि यहां पर यूनान की सेना का नेतृत्व करने वाले लियोनिडोस की जो सेना है वो जेरेक्सिस की सेना के मुकाबले काफी छोटी थी। बावजूद इसके उन्होंने अपने स्वतंत्रता और अपने स्वाभिमान की रक्षा के लिए जेरेक्सिस के सामने घुटने नहीं टेके, जेरेक्सिस की अधीनता स्वीकार नहीं की और अपनी स्वतंत्रता के लिए अपने अंतिम सांस तक लड़ाई की। हालांकि लियोनिडोस की सेना की ओर से कुछ व्यक्ति ऐसे थे जिन्होंने उनके साथ में छल कपट किया, जिसका परिणाम यह हुआ कि लियोनिडोस को यहां पर इस युद्ध में पराजित होना पड़ा। लेकिन युद्ध में पराजित होने के बावजूद अपनी स्वतंत्रता की रक्षा के लिए उन्होंने ये युद्ध, जो ये युद्ध लड़ा, इसमें वो इतिहास के पन्नों में अमर हो गए। तो ये युद्ध था थर्मोपल्ली का युद्ध। अब कर्नल जेम्स टोड ने इस युद्ध के कारणों की समानता हल्दी घाटी के युद्ध के कारणों से होने के कारण ही हल्दी घाटी के युद्ध को राजस्थान या मेवाड़ की थर्मोपल्ली कहा। क्यों? क्योंकि यहां पर मेवाड़ में MAHARANA PRATAP ने मुगल बादशाह अकबर के मुकाबले एक छोटा सा राज्य और छोटी सी सेना होने के बावजूद भी अपनी स्वतंत्रता और अपने स्वाभिमान की रक्षा के लिए मुगल बादशाह अकबर से लड़ाई की, जिस प्रकार लियोनिडोस ने जेरेक्सिस या जेरेक्सर के साथ में, जेरेक्सस के साथ में मुकाबला किया था। इसी के कारण हल्दी, हल्दी घाटी के युद्ध को राजस्थान की थर्मोपल्ली के नाम से जाना जाता है।
थोड़ा सा हम और आगे बढ़ते हैं और एक बार बात कर लेते हैं कि HALDIGHATI के युद्ध में मुगल और मेवाड़ की ओर से लड़ने वाले योद्धाओं की संख्या कितनी थी और ऐसे कौन-कौन से स्रोत हैं जो हमको अलग-अलग संख्याओं के बारे में जानकारी देते हैं। जैसे सबसे पहले मैं बात करता हूं वीर विनोद की। तो वीर विनोद के लेखक हैं श्यामल दास, और श्यामल दास के द्वारा यहां पर पूरे मेवाड़ की ख्यातों के आधार पर यह बताया गया है कि HALDIGHATI के युद्ध में MAHARANA PRATAP की ओर से बीस हजार सैनिक, जबकि मुगलों की ओर से यहां पर अस्सी हजार सैनिक लड़ रहे थे। यानी अगर हम इस युद्ध में मेवाड़ और मुगलों की संख्या, योद्धाओं की संख्याओं का अनुपात देखें तो वो चार अनुपात एक निकल कर आता है। कहने का मतलब MAHARANA PRATAP की सेना अकबर की सेना के मुकाबले काफी छोटी थी। दूसरे एक और इतिहासकार को मैं लेता हूं मुहणोत नैणसी। तो मुहणोत नैणसी ने यहां पर इस युद्ध में, HALDIGHATI के युद्ध में जो योद्धाओं की संख्या बताई है तो MAHARANA PRATAP की ओर से तो नौ से दस हजार सैनिक बताए हैं, जबकि मुगल बादशाह अकबर की ओर से लड़ने वाले यहां सैनिकों की संख्या बताई गई है चालीस हजार। इसके अतिरिक्त देखिए मान्यता के अनुसार, यानी ज्यादातर ये जो माना जाता है सर्वमान्यता के अनुसार इस युद्ध में MAHARANA PRATAP की ओर से बीस हजार, जबकि अकबर की ओर से अस्सी हजार सैनिकों की संख्या यहां पर बताई जाती है। अब एक बार इस युद्ध में मैं हाथियों से संबंधित भी बात कर लेता हूं, क्योंकि प्रतियोगी परीक्षाओं में हाथियों के नामों से संबंधित यहां पर सवाल पूछ लिए जाते हैं और उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे और इस युद्ध के माहौल की ओर चलेंगे। तो देखिए यहां पर MAHARANA PRATAP की ओर से लड़ने वाले जो हाथी थे, मुख्य रूप से युद्ध के लिए जिनको प्रशिक्षण दिलाया गया था वो थे एक तो लूना और एक रामप्रसाद। इसके अतिरिक्त MAHARANA PRATAP की सेना की ओर से और भी हाथी लड़ रहे थे, उनका नाम था चक्रवाप और खांडेराव। अब हम एक बार बात कर लेते हैं मुगल बादशाह अकबर की ओर से जो सेना का नेतृत्व कर रहे थे मानसिंह और आसफ खां। तो मुगल बादशाह अकबर की ओर से हाथी, जो हाथी लड़ रहे थे इस युद्ध के मैदान में वो कौन कौन से थे? तो देखिए एक तो मानसिंह स्वयं जिस हाथी पर बैठा हुआ था उसका नाम था मर्दाना। इसके अतिरिक्त जो दो मुगल हाथी थे जिनको युद्ध के लिए विशेष रूप से प्रशिक्षित किया गया था उसका नाम था एक तो गजमुक्ता या गजमुख और दूसरा था गजराज। इसके अतिरिक्त एक और हाथी का आप नाम ध्यान रखेंगे रणमदार। तो ये हाथी हो गए मुगलों की ओर से लड़ने वाले। अब ये तो हमने उन फैक्ट्स के बारे में यहां पर बात कर ली जो कि प्रतियोगी परीक्षाओं के हिसाब से हमारे लिए काफी महत्वपूर्ण होते हैं। अब हम एक बार चल लेते हैं युद्ध के मैदान की ओर। तो देखिए युद्ध से पूर्व की स्थिति के बारे में हम जानते हैं कि MAHARANA PRATAP ने अपनी सेना को ऊंचाई पर स्थित कर दिया था और MAHARANA PRATAP की सेना में जो हरावल दस्ते का जो नेतृत्व कर रहे थे उनका नाम था हाकिम खां सूर। हाकिम खां सूर एकमात्र ऐसे मुस्लिम सेनापति थे जो MAHARANA PRATAP की ओर से इस युद्ध में लड़ रहे थे। ध्यान रखना, मैं मुस्लिम सेनापति कह रहा हूं, ना कि मुस्लिम व्यक्ति, क्योंकि यहां इस युद्ध में हाकिम खां सूर के परिवार के व्यक्ति भी युद्ध लड़ रहे थे, लेकिन एकमात्र जो सेनापतित्व कर रहे थे हरावल दस्ते का MAHARANA PRATAP की ओर से, उनका नाम था हाकिम खां सूर। अब ये सवाल यह है, ये हरावल दस्ता क्या है? तो ध्यान रखना, जब युद्ध होता है तो इस युद्ध में जो योद्धाओं की पंक्ति सबसे आगे होती है, यानी कि जो योद्धा सबसे पहले शत्रु दल का मुकाबला करते हैं, सबसे आगे खड़े रहते हैं, उनको हम हरावल दस्ता कहते हैं। तो ये तो हो गई MAHARANA PRATAP की बात। मानसिंह की ओर से जो देखिए जो सेना है, मानसिंह की सेना वो नीचे स्थान पर थी, जबकि MAHARANA PRATAP की सेना ऊंचे स्थान पर थी। और MAHARANA PRATAP की सेना के मुकाबले मानसिंह की सेना को यहां पर एडवांटेज कम था क्योंकि वो नीचे स्थान पर थी। मानसिंह की सेना में जो हरावल दस्ते का जो नेतृत्व कर रहा था उस व्यक्ति का नाम था सैयद हासिम। अब देखिए यहां मानसिंह की सेना में जो हरावल दस्ता था, उन्होंने MAHARANA PRATAP की सेना के हरावल दस्ते पर सबसे पहले वार किया और MAHARANA PRATAP की सेना का पहला वार इतना जबरदस्त था जिसके कारण मुगलों की सेना में एक भगदड़ मच गई। हालांकि मुगलों की सेना की ओर से केवल यहां पर मुगल सैनिक ही नहीं लड़ रहे थे, मानसिंह के नेतृत्व में यहां पर मुगल और राजपूतों की संयुक्त सेना मुगल बादशाह अकबर की ओर से लड़ रही थी। तो यहां पर राजपूतों का पहला वार इतना जबरदस्त था जिसके कारण मुगल सेना में एक अफरा तफरी का माहौल बन गया और यहां पर मुगल सैनिक भागने लगे। यहीं पर एक व्यक्ति थे बदायूनी, जिनके बारे में मैंने आपको बताया कि इन्होंने हल्दी घाटी के युद्ध का आंखों देखा हाल लिखा अपनी किताब मुंतखाबुल तवारीख में। तो बदायूनी भी इस पहले वार के कारण इधर उधर भागने लगे और अपनी जान बचाकर यहां से उनको भागना पड़ा। अब जब मुगल सैनिक यहां से भाग रहे थे तो यहां एक व्यक्ति थे जिनका नाम बताया जाता है मिहत्तर खां <coughs> सॉरी और मिहत्तर खां ने क्या किया, यहां पर मुगल सैनिकों में वापस एक हिम्मत बंधाने के लिए एक झूठी अफवाह फैला दी। ऐसा बताया जाता है कि मिहत्तर खां ने यह कहा अपने भागते हुए मुगल सैनिकों को कि बादशाह सलामत स्वयं युद्ध स्थल पर आ रहे हैं, स्वयं युद्ध के मैदान में आ रहे हैं। और जब मुगल सैनिकों ने यह सुना कि बादशाह सलामत यानी कि अकबर स्वयं युद्ध लड़ने के लिए आ रहे हैं एक विशाल सेना लेकर, तो उनके उनमें वापस एक हिम्मत बधी, उनमें वापस एक जोश आया और मुगल सैनिक फिर से लड़ने के लिए तैयार हो गए। तो ये तो हो गई पहले मोर्चे की बात, और पहले मोर्चे पर राजपूत योद्धाओं ने यहां पर युद्ध को जीत लिया। अब बात कर लेते हैं हम दूसरे मोर्चे की। तो देखिए दूसरे मोर्चे पर क्या हुआ, यहां पर मुगल सैनिक जो हैं वो एक स्थान पर आज हमें जो कि बनास नदी के किनारे का स्थान था जिसको रक्तताल कहा जाता है, इस स्थान पर आकर इकट्ठे हो गए। और MAHARANA PRATAP के द्वारा भी यहां पर एक छोटी सी भूल कर दी गई थी। वो भूल ये थी कि जब राजपूत योद्धाओं का पहला वार जबरदस्त था और पहले मोर्चे पर उनको सफलता मिल गई, तो यहां पर MAHARANA PRATAP स्वयं अपनी सेना को लेकर ऊंचे स्थान से यानी पहाड़ से नीचे उतरकर आ गए जोश ही जोश में। जबकि यहां पर एक व्यक्ति थे ग्वालियर के राम सिंह या राम शाह, उन्होंने MAHARANA PRATAP को यह समझाया था कि मुगल सैनिकों के साथ में या मुगल सेना का हम समतल मैदान पर मुकाबला नहीं कर सकते, इससे बेहतर यह होगा कि पहाड़ों में रहकर ही छिपते हुए यहां पर वार किया जाए। लेकिन MAHARANA PRATAP एक छोटी सी भूल कर बैठे और वो पहाड़ों से उतरकर नीचे स्थान पर आ गए। अब यहां दूसरा ये जो मुकाबला हुआ वो हुआ बनास नदी के किनारे वाले स्थान पर जिसको हम रक्तताल कहते हैं। तो देखिए यहां इस मैदानी भाग में लड़े गए इस युद्ध में मुगल सेना MAHARANA PRATAP की सेना के ऊपर हावी पड़ गई, क्योंकि अब MAHARANA PRATAP की सेना के ऊपर तोप के गोलों से बारिश की जा रही थी और साथ के साथ यहां पर तीर भी छोड़े जा रहे थे, जिसके कारण अब MAHARANA PRATAP की सेना में भी एक अफरा तफरी का यहां पर माहौल बन गया। अब युद्ध लड़ते लड़ते दोपहर का समय हो चुका था और दोपहर के इस समय की स्थिति के बारे में, यानी उस समय जो युद्ध लड़ा जा रहा था, तो इस समय की स्थिति के बारे में बदायूनी ने क्या लिखा है कि सूर्य की तीक्ष्ण किरणों ने, यानी सूर्य की तीक्ष्ण गर्मी ने बहुत अधिक उत्तेजित कर दिया है, जिसके कारण खोपड़ी का जो खून है, खोपड़ी का जो रक्त है वो उबलने लगा है। और यहां पर योद्धाओं की हलचल से भीड़ ऐसे आपस में आकर मिल गई है कि पता ही नहीं चल रहा कि MAHARANA PRATAP की ओर से, यानी कि राजपूतों की ओर से जो लड़ने वाले हैं, जो शत्रु दल हैं, उनके योद्धा कौन से हैं और मुगल सैनिकों की ओर से जो राजपूत लड़ रहे हैं वो कौन से हैं। तो यहां पर बदायूनी आगे ये भी लिखते हैं कि जब बदायूनी ने आसफ खां से यह पूछा कि हमको यह कैसे पता चलेगा कि शत्रु दल का राजपूत कौन सा है और मुगल सेना का राजपूत कौन सा है, हम कैसे और किस पर वार करें, तो यहां पर आसफ खान ने यह कहा कि तुम तो केवल वार करते जाओ, भले ही शत्रु दल का राजपूत मरे या मुगल सेना की ओर से लड़ने वाला राजपूत मरे, हर दशा में हर दिशा में लाभ तो केवल इस्लाम का ही होने वाला है। अब जब यह सारा युद्ध चल रहा था तो इसी बीच में अब दोनों ही सेनाओं के मध्य, यानी MAHARANA PRATAP और मुगलों की सेना के मध्य एक हाथी के युद्ध का आरंभ हुआ। MAHARANA PRATAP ने क्या किया, अपने दो हाथियों लूना और रामप्रसाद, जो कि युद्ध के लिए विशेष रूप से प्रशिक्षित थे, इनको मुगलों की ओर छोड़ दिया। लूना और रामप्रसाद की सूंड में खंजर बांध दिए गए और साथ ही साथ इन हाथियों की पूंछ में तलवार भी बांध दी गई। अब ये दोनों ही हाथी मुगल सेना को चीरते हुए और मुगल सैनिकों को मारते हुए आगे की ओर बढ़ रहे थे। तो लूना और रामप्रसाद का मुकाबला करने के लिए मुगल सैनिकों ने भी दो हाथियों को गजमुख या गजमुक्ता और गजराज को छोड़ दिया। अब यहां पर मुगल सैनिकों ने क्या किया, जो तोपची थे, यानी मुगल सेना की ओर से जो बंदूक चलाने वाले जो बंदूकची थे, उन्होंने लूना और रामप्रसाद के जो महावत थे उनके सिर में गोली मार दी और इन दोनों ही हाथियों को अपने कंट्रोल में ले लिया। बाद में यह भी बताया जाता है कि रामप्रसाद को मुगल बादशाह अकबर के पास में भेज दिया गया था और अकबर ने इस हाथी का नाम रामप्रसाद के स्थान पर बदलकर पीर प्रसाद रख दिया गया था। तो यहां तक हमने देखा कि तीन मोर्चे पर अब तक ये लड़ाई लड़ी गई। पहले मोर्चे में राजपूत योद्धा सफल हुए, जबकि दूसरा जो मोर्चा रक्तताल स्थान पर लड़ा गया था उसमें राजपूत कम कमजोर होते चले गए और मुगल सैनिक उन पर हावी होते चले गए। और युद्ध जो हाथियों का युद्ध लड़ा गया था तो उन हाथियों के युद्ध में भी MAHARANA PRATAP की ओर से लड़ने वाले हाथियों का मुकाबला करने के लिए मुगलों के द्वारा भी दो हाथी उतार दिए गए थे और बाद में MAHARANA PRATAP के दोनों ही हाथियों को मुगल महावतों ने अपने कंट्रोल में ले लिया था। अब देखिए, युद्ध लड़ते लड़ने के दौरान MAHARANA PRATAP की नजर मानसिंह के ऊपर पड़ी और मानसिंह उस समय एक हाथी पर बैठा हुआ था जिसका नाम था मर्दाना। तो MAHARANA PRATAP अपने साथियों के साथ में, कुछ सैनिकों के साथ में मुगलों की सेना को चीरते हुए सीधे मानसिंह की ओर बढ़े और जब वो मानसिंह के पास में पहुंचे तो MAHARANA PRATAP के घोड़े जिनका नाम था चेतक, चेतक ने क्या किया, अपने आगे के दोनों पैर उठाए और मानसिंह के हाथी की सूंड पर रख दिए और MAHARANA PRATAP ने उचित अवसर पाकर अपना भाला निकाला और मानसिंह की ओर फेंका। लेकिन मानसिंह ने क्या किया, हाथी के ऊपर जो होदा था उस होदे में दुबक गए, जिसके कारण मानसिंह की तो जान बच गई, लेकिन मानसिंह के जो महावत थे उन्होंने MAHARANA PRATAP के द्वारा फेंके गए भाले को अपने शरीर पर ले लिया और महावत की वहां पर मृत्यु हो गई। अब इसके बाद जब चेतक ने हाथी की सूंड से वापस अपने पांव हटाए तो उसके कारण क्या हुआ, चेतक के जो पैर हैं वो हाथी की सूंड में लगे हुए खंजर के कारण घायल हो गए और क्षतिग्रस्त हो गए। अब MAHARANA PRATAP को चारों ओर से मुगल सैनिकों ने घेर लिया था और यही दृश्य एक व्यक्ति देख रहा था जिसका नाम था झाला बिदा। इस झाला बिदा को झाला मन्ना या झाला मानसिंह भी कहा जाता है।
तो झाला बिदा जब ये देख रहा था कि MAHARANA PRATAP को चारों ओर से मुगल सैनिकों ने घेर लिया, हालाँकि MAHARANA PRATAP ने किसी प्रकार से हार नहीं मानी थी, जबकि वो स्वयं भी घायल हो चुके थे और उनका घोड़ा चेतक भी घायल हो चुका था, उसके बावजूद MAHARANA PRATAP ने एक व्यक्ति बहलोल खां के ऊपर इतना जबरदस्त वार किया और यह बताया जाता है उस वार के कारण बहलोल खां के शरीर के और उसके घोड़े के दो टुकड़े हो गए। लेकिन MAHARANA PRATAP काफी घायल हो चुके थे, तो यहां पर झाला बिदा या झाला मन्ना या झाला मानसिंह ने अपने कुछ सैनिकों के दल के साथ में MAHARANA PRATAP के पास पहुंचे और MAHARANA PRATAP की रक्षा की। और MAHARANA PRATAP को क्या किया उन्होंने, युद्ध भूमि से सुरक्षित बाहर निकाला और प्रताप के मुकुट और राज्य चिन्ह स्वयं ने धारण कर लिए। तो यहां पर देखिए इस युद्ध में झाला बिदा ने MAHARANA PRATAP के प्राणों की रक्षा करके स्वयं के प्राणों का बलिदान दे दिया। अब सवाल यह है कि MAHARANA PRATAP को आखिर युद्ध भूमि से बाहर क्यों निकाला गया होगा? तो इस युद्ध के माहौल और युद्ध की परिस्थिति से आप स्वयं अंदाजा लगा सकते हैं कि जब MAHARANA PRATAP वहां पर बहुत अधिक घायल हो गए थे तो इस बात की अब यह संभावना हो गई थी कि MAHARANA PRATAP की यदि मृत्यु हो जाती तो मुगल सेना का एक लंबे समय तक के लिए मेवाड़ पर अधिकार हो जाता। इसलिए यह अति आवश्यक था कि यदि मेवाड़ को मुगलों से स्वतंत्र रखना है और भविष्य में भी निरंतर इस प्रकार का संघर्ष जारी रखना है तो MAHARANA PRATAP का सुरक्षित रहना जरूरी है। इसीलिए MAHARANA PRATAP को युद्ध भूमि से सुरक्षित बाहर निकाल दिया गया। MAHARANA PRATAP को घायल अवस्था में युद्ध भूमि से सुरक्षित बाहर तो निकाल दिया गया था, लेकिन जब वो बाहर गए युद्ध भूमि से तो उनका घोड़ा चेतक युद्ध के दौरान इतना अधिक घायल हो चुका था कि बलीचा स्थान पर ही चेतक की मृत्यु हो गई थी। अब ध्यान रखना, चेतक का जो समाधि स्थल है, MAHARANA PRATAP का प्रिय घोड़ा था चेतक, उसका जो समाधि स्थल है वो बलीचा स्थान पर ही है। इस युद्ध के पश्चात में MAHARANA PRATAP जब युद्ध भूमि से बाहर गए तो दो स्रोत ऐसे हैं, अमर काव्य वंशावली और राज प्रशस्ति, ये हमको बताते हैं कि इस युद्ध के पश्चात में MAHARANA PRATAP की उनके भाई शक्ति सिंह, जो कि मेवाड़ से नाराज होकर मुगलों की ओर से मेवाड़ के विरुद्ध युद्ध कर रहे थे, शक्ति सिंह से यहां पर मुलाकात हुई थी। अब यहां पर यह क्या कहानी बताई जाती है, मैं थोड़ी सी एक बार इसकी चर्चा करता हूं और फिर कौन से इतिहासकार हैं जो इस कहानी का, इस कथा का या इस कहानी का खंडन करते हैं, एक बार उसकी भी हम बात करेंगे। ऐसा बताया जाता है कि जब MAHARANA PRATAP युद्ध भूमि से बाहर जा रहे थे तो उनको बाहर जाता हुआ दो मुगल सैनिकों ने भी देख लिया और उन मुगल सैनिकों ने MAHARANA PRATAP का पीछा करना शुरू कर दिया। यही दृश्य जब शक्ति सिंह ने देखा तो शक्ति सिंह का यहां पर भातृत्व प्रेम यानी भाई के प्रति प्रेम जाग गया और उन्होंने भी MAHARANA PRATAP का पीछा करना शुरू किया और आगे चलकर उन दोनों ही मुगल सैनिकों का वध कर दिया और इसके बाद अपने भाई MAHARANA PRATAP के चरण पकड़ लिए और उनसे क्षमा याचना की। तो MAHARANA PRATAP ने भी अपने भाई शक्ति सिंह को क्षमा कर दिया और यहां पर युद्ध के पश्चात दोनों ही भाइयों की भेंट हुई, दोनों भाइयों का मिलन हुआ। यह कहां पर बताया जाता है? अमर काव्य वंशावली और राज प्रशस्ति में। लेकिन दो इतिहासकार, एक का नाम है गौरीशंकर हीराचंद ओझा और एक है गोपीनाथ शर्मा। तो देखिए गौरीशंकर हीराचंद ओझा और गोपीनाथ शर्मा ये दोनों ही इस प्रकार की मुलाकात का खंडन करते हैं। सबसे पहले मैं बात करता हूं गौरीशंकर हीराचंद ओझा की। इन्होंने अपनी किताब उदयपुर राज्य का इतिहास भाग एक में बताया है कि MAHARANA PRATAP की उनके भाई शक्ति सिंह से इस प्रकार की कोई मुलाकात नहीं हुई थी, क्योंकि शक्ति सिंह पहले ही अपने पिता के समय में जब अकबर ने मेवाड़ पर आक्रमण किया था तो उसी समय मेवाड़ के आक्रमण के समय वो काम आ गया था, यानी कि उसी समय शक्ति सिंह की मृत्यु हो गई थी। अब आगे गोपीनाथ शर्मा ये कहते हैं अपनी किताब Mewar and the Mughal emperors में कि ये जो कहानी है, ये दोनों की मुलाकात की जो बात है ये काल्पनिक है और ये बात भाटों के द्वारा गढ़ ली गई है। इसके अतिरिक्त गोपीनाथ शर्मा ये भी कहते हैं कि यदि इस प्रकार की कोई मुलाकात होती तो बदायूनी की सूची में शक्ति सिंह का नाम अवश्य होता। खैर, जो भी बात थी, जो कहानी थी, जो स्रोत उसके पक्ष में थे मैंने उनकी भी बात कर ली और जो विपक्ष में थे मैंने उनकी भी बात कर ली। थोड़ा सा हम और आगे चर्चा करते हैं। अब देखिए, MAHARANA PRATAP युद्ध भूमि से निकल गए और वो सीधे पहुंचे कोल्यारी स्थान पर। जब वो युद्ध भूमि से गए तो उसके बाद जो राजपूत योद्धा बचे हुए थे उन्होंने अपने प्राणों की बाजी लगानी शुरू कर दी थी और ये युद्ध का जो स्वरूप है वो बहुत ही अधिक भयंकर हो गया था। अब MAHARANA PRATAP युद्ध भूमि से निकलकर पहुंचे सीधे कोल्यारी स्थान पर, जहां पर उन्होंने पहले से ही अपने घायल सैनिकों का उपचार कराने के लिए औषधियों की, दवाइयों की व्यवस्था कर रखी थी। और धीरे धीरे करके राजपूत पक्ष और मुगल पक्ष भी अपने अपने डेरे की ओर लौटना शुरू हो गए थे। अब देखिए, यहां इसके बाद मुगल सेना जब अपने डेरे की ओर लौटी तो यहां पर भीलों की टुकड़ी ने भील नेता पूंजा के नेतृत्व में, पूंजा जिनको MAHARANA PRATAP ने भील टोली का सेनापतित्व दे रखा था, भीलों को इनके निर्देशन में कार्य करने के लिए इनको नियुक्त कर रखा था, तो भील टोलियों ने क्या कर क्या किया, पूंजा के नेतृत्व में रात भर मुगलों को चैन से नहीं सोने दिया, रात भर उनसे उनके साथ लूट खसोट की, जिसके कारण मुगलों को परेशान होकर अपने डेरे को छोड़कर अब गोगुंदा की ओर जाना पड़ा। अब वहां पर देखिए, गोगुंदा जब वो पहुंचे तो MAHARANA PRATAP ने भी क्या किया कि गोगुंदा की ओर जाने वाले जितने भी मार्ग थे उन सभी मार्गों को अवरुद्ध कर दिया, जिसके कारण मुगल सैनिकों तक अब रसद सामग्री यानी खाने पीने के सामान की व्यवस्था नहीं हो पा रही थी और इसी के कारण अब मुगल सैनिक एक कैदी की भांति जीवन व्यतीत कर रहे थे और उनको अपने ही घोड़ों और ऊंटों को काट कर मार कर खाना पड़ रहा था। और यहां पर मुगल सैनिक केवल कच्चे आम से, कैरियों से ही अपना पेट भर रहे थे, क्योंकि ये युद्ध जिस समय लड़ा गया था वो जून का महीना था और जून के महीने में हम जानते हैं कि भारत में जो आम पकते हैं वो अच्छे तरीके से नहीं पक पाते और केवल हरे ही रहते हैं इस समय तक। तो मुगल सैनिक केवल अपने भोजन के लिए अपने ही ऊंटों, अपने ही घोड़ों और कच्चे आमों पर यानी कैरियों पर ही निर्भर थे। अब यहां हम सबसे मुख्य मुद्दे पर बात करते हैं कि आखिर इस युद्ध के बाद विजय किस पक्ष की मानी जाती है, इस युद्ध में क्या परिणाम माना जाता है इस युद्ध का। तो देखिए, दोनों ही पक्ष के जो इतिहासकार हैं, राजपूत पक्ष के और मुगल पक्ष के, दोनों ही पक्ष अपने अपने पक्षों की विजय बताते हैं। यानी राजपूत पक्ष तो MAHARANA PRATAP की विजय होना बताते हैं, जबकि फारसी तवारीखों में और मुगल स्रोत जो है वो इस युद्ध में अकबर की विजय होना बताते हैं। लेकिन देखिए, अगर हम राजस्थान सरकार की बात करें तो राजस्थान की एक किताब है जो बारहवीं की किताब है, राजस्थान का इतिहास कला एवं संस्कृति, पेज नंबर 67, वहां पर अगर हम अध्ययन करते हैं तो हमको पता चलता है कि राजस्थान सरकार के अनुसार इस युद्ध में MAHARANA PRATAP की ही विजय मानी जाती है, क्योंकि अकबर ने अपनी सेना का नेतृत्व देकर मानसिंह और आसफ खां को जब भेजा था तो सेना का केवल एक ही उद्देश्य था कि किसी भी प्रकार से MAHARANA PRATAP को जीवित या मुर्दा अकबर के समक्ष पेश करना। लेकिन यहां पर MAHARANA PRATAP ने मुगलों के अजय होने के भ्रम को तोड़ लिया, क्योंकि यहां पर मुगल सेना MAHARANA PRATAP को किसी भी स्थिति में बंदी नहीं बना सकी। और यहां एक बात गौर करने की ओर है, जब मानसिंह और बदायूनी युद्ध के पश्चात में वापस अकबर के पास में पहुंचे तो अकबर ने कुछ समय के लिए मानसिंह की ड्योढ़ी बंद कर दी थी। ड्योढ़ी बंद करने का मतलब यह है कि मानसिंह को मुगल दरबार में प्रवेश करने के लिए कुछ समय के लिए प्रतिबंधित कर दिया था। तो ये बातें सब हमको ये जानकारी देती हैं कि मानसिंह से नाराज था अकबर। नाराज क्यों था? क्योंकि युद्ध का जो परिणाम अकबर के द्वारा सोचा गया था, मानसिंह उस परिणाम को लाने में असफल रहा था। तो अगर इस दृष्टि से हम देखें तो यदि इसका उद्देश्य, इस युद्ध का उद्देश्य MAHARANA PRATAP को बंदी बनाना रहा होगा, तो इस उद्देश्य में तो अकबर असफल रहा। तो इस नजर से हम ये कह सकते हैं कि यहां पर MAHARANA PRATAP की एक प्रकार से विजय हुई होगी। हम एक इतिहासकार को और ले लेते हैं, उनका क्या कथन है इस युद्ध के परिणाम के संबंध में, गोपीनाथ शर्मा। तो देखिए, गोपीनाथ शर्मा ने यह कहा है कि इस युद्ध में पार्थिव विजय तो मुगलों की ही हुई थी, लेकिन उनकी ये जो विजय है किसी भी पराजय से कम नहीं थी। ये ऐसा क्यों कहा? ये सिर्फ इसीलिए कहा क्योंकि जब मानसिंह अकबर के पास में पहुंचा तो अकबर उनसे नाराज हुआ, उनको तवज्जो नहीं दी, कुछ समय के लिए मानसिंह की ड्योढ़ी बंद कर दी थी और मुगल सेना को गोगुंदा में एक कैदियों की भांति भी रहना पड़ा था। मुगल सैनिकों की गोगुंदा में ऐसी स्थिति कर दी गई थी कि एक एक कर उनको अपनी जान बचाकर यहां से भागना पड़ा था। अब यहां पर इस HALDIGHATI के युद्ध में, HALDIGHATI के युद्ध के बारे में, HALDIGHATI के युद्ध के माहौल के बारे में और फैक्ट्स के बारे में मैंने काफी डिटेल से आपके साथ में चर्चा की। लेकिन देखिए, ये जो HALDIGHATI का युद्ध है केवल यही एकमात्र युद्ध नहीं है, एकमात्र संघर्ष नहीं है जो MAHARANA PRATAP और अकबर के मध्य में हुआ था, क्योंकि गोपीनाथ शर्मा ने HALDIGHATI के युद्ध को एक स्थगित युद्ध की संज्ञा दी है। गोपीनाथ शर्मा के अनुसार यदि MAHARANA PRATAP और अकबर के मध्य लड़े गए इस युद्ध का सही परिणाम अगर हमको जानना है तो अभी हमको आगे के और युद्धों पर विचार करना होगा कि आगे और जो संघर्ष हुआ दोनों के मध्य उनका क्या रिजल्ट था, क्योंकि HALDIGHATI का युद्ध केवल इन दोनों ही योद्धाओं के मध्य एक लंबे चलने वाले संघर्ष की शुरुआत है। तो अब इस युद्ध के पश्चात आगे दोनों के मध्य किस प्रकार से संघर्ष होता रहेगा, किस प्रकार एक बार मुगल जो है वो मेवाड़ पर अधिकार करेंगे, फिर MAHARANA PRATAP वापस मेवाड़ पर अधिकार कर लेंगे और यही खेल बार-बार चलता रहेगा। और अपनी मृत्यु से पूर्व MAHARANA PRATAP केवल कुछ क्षेत्रों को छोड़कर संपूर्ण मेवाड़ पर वापस अपना अधिकार कर लेंगे। यही सब हम चर्चा करने वाले हैं मेवाड़ रियासत के नेक्स्ट पार्ट में। धन्यवाद, thank you.